डाउटनट पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am के फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए Doubtnut app.
Hello students, welcome to Doubtnut NEET crash course. आज के वीडियो में हम कवर करेंगे अपना chapter molecular basis of inheritance. उसके कुछ लास्ट टॉपिक्स जो बचे थे आज उन सारे टॉपिक्स को हम कवर करेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक है आज का हमारा रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन। जी हाँ, अब क्या होता है जब ट्रांस रेप्लिकेशन हो गई, ट्रांसक्रिप्शन हो गई, ट्रांसलेशन हो गई, उसके बाद जो जीन है उसको एक्सप्रेस होना होता है। और ये जो जीन एक्सप्रेशन है ये कैसे होता है, कौन इसे रेगुलेट करता है, ये सारी चीज़ें आज हम कवर करेंगे। तो रेगुलेशन जो है, रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन, ये बहुत ही बड़ा टर्म है, यानी कि ये जो है जीन जो एक्सप्रेस होता है वो अलग-अलग लेवल्स पे होता है। अब क्या होता है, जो प्रोकैरियोट्स है उसमें एक मैकेनिज्म है जो जीन रेगुलेशन कराता है, वो हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि जब जीन एक्सप्रेशन होता है तो वो क्या होता है। Gene expression results in the formation of a polypeptide, यानी कि प्रोटीन जो है वो बनता है। अब जब प्रोटीन बनेगा तो इसको रेगुलेट कराना भी इम्पॉर्टेंट है। तो यूकैरियोट्स जो हैं हमारे, यानी कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म, उसमें ये रेगुलेशन बहुत सारे लेवल्स पे होती है। सबसे पहला लेवल है ट्रांसक्रिप्शनल लेवल। जब क्या होता है, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट फॉर्म होती है तब जीन रेगुलेशन भी होता है। दूसरा है प्रोसेसिंग लेवल, यानी कि जब इंट्रॉन्स हम रिमूव करते हैं, रेगुलेशन ऑफ स्प्लाइसिंग, उस टाइम पे भी जीन एक्सप्रेशन रेगुलेट होता है। थर्ड है transport of mRNA from nucleus to the cytoplasm. mRNA जब ट्रांसपोर्ट होता है न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में तब भी जीन रेगुलेशन होता है। और लास्ट है आपका ट्रांसलेशनल लेवल, यानी कि जब प्रोटीन सिंथेसिस होती है उस टाइम पे भी कुछ जीन्स क्या हैं वो रेगुलेट होते हैं। अब ये जो सारे जीन्स हैं जो एक्सप्रेस होते हैं एक सेल के अंदर, इनका काम क्या होता है, ये एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करते हैं। ठीक है, तो यही लिखा है, the genes in a cell are express to form a particular function और सेट ऑफ फंक्शंस। अब एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक एंजाइम है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ये किस कौन सिंथेसाइज करता है, इसे सिंथेसाइज करता है आपका बैक्टीरिया ई कोलाई। अब ये क्या करता है, इसका फंक्शन है ये कैटलाइज करता है डाइसेकेराइड की हाइड्रोलिसिस को, यानी कि ये डाइसेकेराइड जो है उसकी हाइड्रोलिसिस को बढ़ाता है और लैक्टोज को कन्वर्ट करता है किसमें, गैलेक्टोज और ग्लूकोज में। हमारा डाइसेकेराइड क्या हो गया यहाँ पे लैक्टोज, इसकी ये हाइड्रोलिसिस कराता है यानी कि ब्रेकडाउन कराता है और किसमें कन्वर्ट करता है, गैलेक्टोज और ग्लूकोज। तो जो बैक्टीरिया है वो क्या करते हैं, इनको अपनी एनर्जी के लिए यूज़ करते हैं। तो ये जो लैक्टोज है इसे बैक्टीरिया यूज़ करता है as a source of energy. अगर बैक्टीरिया के पास लैक्टोज नहीं होगा तो वो क्या करेगा, इसको यूज़ नहीं कर पाएगा, अपनी एनर्जी सोर्स को यूज़ नहीं कर पाएगा और क्या होगा, they would no longer require the synthesis of enzyme beta galactosidase. If bacteria do not have lactose, यानी कि बैक्टीरिया के पास अगर लैक्टोज नहीं होगा तो वो क्या करेगा, अपनी एनर्जी को बचा के रखेगा और उसके लिए उसको क्या नहीं चाहिए होगा, बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम के सिंथेसिस नहीं चाहिए होगी। अगर सिंपल टर्म्स में हम बात करें तो क्या है यहाँ पे, ये जो है ये है मेटाबॉलिक फिजियोलॉजिकल एनवायरमेंटल कंडीशन जो क्या करती है, रेगुलेट करती है जीन्स के एक्सप्रेशन को। अब अगर एम्ब्रियोज की बात करें तो development and differentiation of embryo into adult, यानी कि एक फीटस से एम्ब्रियो जो बनता है और एम्ब्रियो से एक अडल्ट बनता है, इसके पीछे भी जीन रेगुलेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे, ये तो हो गए हमारे यूकैरियोट्स की बात, अब हम बात करेंगे प्रोकैरियोट्स की। तो अभी जैसे हमने बताया कि प्रोकैरियोट्स में एक स्पेशल मैकेनिज्म है जिसमें क्या होते हैं, बहुत सारे चीज़ें इन्वॉल्व हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो प्रोकैरियोट्स में क्या होता है, control of the rate of transcriptional initiation is the pro is the predominant site for control of gene expression. जी हाँ, जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उसमें जैसे ही ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है ना, वहीं पर ये क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है, वहीं से जो जीन एक्सप्रेशन है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाता है, जीन एक्सप्रेशन वहीं से कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाता है। अब ट्रांसक्रिप्शन यूनिट के अंदर हमने देखा था कि आरएनए पॉलीमरेज जो है उसकी एक्टिविटी कहाँ स्टार्ट होती है, प्रमोटर साइट पर, वहीं पर इनिशिएशन शुरू होती है ट्रांसक्रिप्शन की, तो यहीं से जो जीन रेगुलेशन है वो भी स्टार्ट हो जाता है। ये कैसे होता है, जो जीन रेगुलेशन है वो इंटरैक्ट होता है बहुत सारे जो एक्सेसरी प्रोटीन्स प्रेजेंट है उनसे, which affect its ability to recognise start sites. ठीक है, these regulatory proteins can act both positively, यानी कि एक्टिवेटर का भी काम कर सकते हैं ये, और ये नेगेटिवली भी एक्ट कर सकते हैं, रिप्रेसर का भी काम कर सकते हैं। तो ये ये जो हमारे रेगुलेटरी प्रोटीन है ये दो फंक्शंस परफॉर्म करेंगे। पॉजिटिवली अगर ये एक्ट करेंगे तो एक्टिवेटर्स होंगे और नेगेटिवली करेंगे तो ये रिप्रेसर होंगे। अब जो एक्सेसिबिलिटी है प्रमोटर रीजन की प्रोकैरियोटिक डीएनए में, वो किससे रेगुलेट होती है, interaction of proteins with the sequence. जो सीक्वेंस है हमारी उससे प्रोटीन्स जो हैं एक्सेसरी प्रोटीन्स वो आके क्या करते हैं, इंटरैक्ट करते हैं। और इस टर्म को हम बोलते हैं, जब हमारे प्रोटीन और सीक्वेंस का इंटरैक्शन होता है तो उस जगह को हम टर्म करते हैं ऑपरेटर्स। जी हाँ, हम उस रीजन को क्या बोल देते हैं, ऑपरेटर। तो ये जो ऑपरेटर रीजन है ये एडजेसेंट है हमारे प्रमोटर के। ऑपरेटर प्रमोटर पे तो इनिशिएशन होगी, लेकिन ऑपरेटर साइड पर क्या होगा, इंटरैक्शन होगा।
तो जीन रेगुलेशन का जो एग्जाम्पल है वो उसकी बात करते हैं। ये है हमारा for example lac operator is present only in the lac operon and it interact specifically with lac repressor only. ये जो लैक ऑपरेटर है ये कहाँ प्रेजेंट है? हमारे लैक ऑपेरॉन के अंदर, और ये इंटरैक्ट करता है सिर्फ और सिर्फ आपके लैक रिप्रेसर से। चलिए तो हम लैक ऑपेरॉन स्टडी करते हैं। ये जो है ये एक मॉडल है जो किसने दिया था, दो जो साइंटिस्ट हैं हमारे फ्रांसिस जेकब और जैक मोनोड, इन दोनों साइंटिस्ट ने ये हमें मॉडल दिया था लैक ऑपेरॉन। इसमें लैक जो है वो किसको रेफर करता है? लैक रेफर करता है आपके लैक्टोज को, जो डाइसेकेराइड है उसको। अब क्या है, a polycistronic structural gene is regulated by a common promoter and regulatory genes. अब जो हमारा पॉलीसिस्ट्रॉनिक स्ट्रक्चरल जीन है, अभी हमें पता है पॉलीसिस्ट्रॉन किसमें होते हैं, प्रोकैरियोट्स में, तो वो जो स्ट्रक्चरल जीन है उसे एक रेग, उसे कौन रेगुलेट करता है, एक कॉमन प्रमोटर है और उसी के साथ साथ रेगुलेटरी जीन्स है। अब such arrangement is very common in bacteria and referred as operon, यानी कि जहाँ पे एक स्ट्रक्चरल जीन है, पॉलीसिस्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर जीन, प्रमोटर है और रेगुलेटरी जीन्स है, इस पूरे अरेंजमेंट को हम नाम देते हैं ऑपेरॉन। और अगर लैक ऑपेरॉन बोल रहे हैं तो यानी कि इसके अंदर लैक्टोज जो है वो प्रेजेंट है, तो यहाँ पे लैक रेफर करता है लैक्टोज को, तो that is why it is called lac operon. ठीक है, तो ऐसे अलग अलग ऑपेरॉन्स हैं, एग्जाम्पल्स है lac operon, TRP operon, ARA operon, his operon, val operon. तो ये अलग अलग टाइप के ऑपेरॉन्स हैं। अब यहाँ पे हम जो बेसिकली बात करेंगे, हम बात करेंगे आपके लैक्टोज ऑपेरॉन यानी कि लैक ऑपेरॉन की। तो लैक ऑपेरॉन में क्या क्या चीज़ें होती हैं? लैक ऑपेरॉन के अंदर एक रेगुलेटरी जीन होता है जिसको हम कहते हैं आई जीन। अब ये आई क्या है? आई जो है यहाँ पे वो इंड्यूसर को रिप्रेजेंट नहीं करता, जबकि ये किसको रिप्रेजेंट करता है, rather it is derived from the word inhibitor. ये इंड्यूसर नहीं है, ये क्या है, इनहिबिटर है। तो एक रेगुलेटरी जीन है यहाँ पे आई जीन, बाकी के तीन स्ट्रक्चरल जीन्स हैं जो यहाँ प्रेजेंट हैं, जी, वाई और ए, ये हमारे तीनों क्या हैं, स्ट्रक्चरल जीन। अब जो आई जीन है ये कोड करता है रिप्रेसर को, जो लैक ऑपेरॉन है उसके रिप्रेसर को ये कोड करता है। अभी हमने बात किया ये इंड्यूसर नहीं इनहिबिटर है, तो ये रिप्रेसर के लिए कोड करेगा। अब जो तीन स्ट्रक्चरल जीन है उनका क्या क्या फंक्शन है वो देखते हैं। जी जीन जो है ये कोड करता है आपके एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज को, यानी कि बी गैल, जिसका फंक्शन क्या है, ये प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल है हाइड्रोलिसिस कराने की। और हाइड्रोलिसिस किसकी, डाइसैकेराइड। और डाइसैकेराइड क्या है यहाँ पे हमारा, लैक्टोज। तो लैक्टोज को ये ब्रेक करेगा उसकी छोटी छोटी यूनिट्स में, ये मोनोमेरिक यूनिट्स वो कौन कौन सी होंगी, गैलेक्टोज और ग्लूकोज। तो डाइसैकेराइड को ये मोनोसैकेराइड में ब्रेक डाउन करेगा, ठीक है। तो ये इसका फंक्शन है। अब वाई जीन की बात करें तो वाई जीन जो है वो कोड करता है एक और एंजाइम के लिए जिसका नाम है परमिएज। अब ये परमिएज क्या करता है, परमिएज का फंक्शन होता है ये जो हमारा सेल है उसकी परमिएबिलिटी को बढ़ाता है ताकि वो बीटा गैलेक्टोसाइड के लिए परमिएबल हो जाए। Increases permeability of the cell to beta galactosides. ये जो बीटा गैलेक्टोसाइड्स है इसकी परमिएबिलिटी, हमारे सेल की परमिएबिलिटी को बढ़ाता है ताकि ये जो एंजाइम है ये आराम से आ जाए, ठीक है। अब लास्ट था ए जीन। जो ए जीन है ये एनकोड करता है किसके लिए, ट्रांस एसिटाइलेज के लिए। अब ये जो तीनों जीन्स हैं इनके जो प्रोडक्ट्स हैं लैक ऑपेरॉन में, ये किस लिए हमें रिक्वायर्ड है, ये रिक्वायर्ड है लैक्टोज के मेटाबॉलिज्म के लिए। All the three gene products in lac operon are required for metabolism of lactose. ये पढ़ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ये टॉपिक बहुत इम्पॉर्टेंट है, इससे नीट एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आते हैं, तो लैक ऑपेरॉन को अच्छे से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे ध्यान से सुनिए। अब हम आगे चलते हैं। क्या होता है, बहुत सारे दूसरे ऑपेरॉन्स में जो जीन्स हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, ऑपेरॉन के, और हमें चाहिए होते हैं ताकि वो फंक्शन कर सके या तो मेटाबॉलिक पाथवे में या उससे कुछ रिलेटेड जो पाथवेज हैं उनमें, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट जो है यहाँ पे ये जो डायग्राम गिवन है ये है आपका लैक ऑपेरॉन। अब ये क्या है, यहाँ पे तीन स्ट्रक्चरल जीन्स प्रेजेंट हैं। ये ऑपरेटर जीन है, ये देखिए ये ऑपरेटर रीजन है आपका, ये क्या है हमारा इनिबिटर यानी कि आई जीन जो कि रेगुलेटरी जीन है, देन ये प्रमोटर है, ऑपरेटर है, और ये तीनों क्या है, स्ट्रक्चरल जीन्स हैं। अब क्या होता है, ये जो है आपका रेगुलेटरी जीन ये रिप्रेसर एमआरएनए निकालेगा और यहाँ से क्या होगा, जो रिप्रेसर है वो मिलेगा। अब क्या होता है, जब इंड्यूसर नहीं है, ठीक है, इंड्यूसर नहीं है यानी कि लैक्टोज नहीं है, तो ये जो रिप्रेसर है ये जाके क्या करेगा, ये बाइंड करेगा ऑपरेटर जीन को, और जैसे ही ये ऑपरेटर को बाइंड करेगा तो क्या होगा, आरएनए पॉलीमरेज जो है वो प्रिवेंट होएगा ताकि वो ट्रांसक्राइब ना कर सके, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन को ये स्टॉप करेगा। क्या करेगा, ट्रांसक्रिप्शन को स्टॉप करेगा। ये कब होगा, जब इंड्यूसर प्रेजेंट नहीं है, तो रिप्रेसर जाके ऑपरेटर को बाइंड करेगा और ये प्रोसेस नहीं होगा। अब इन प्रेजेंस ऑफ इंड्यूसर, जब इंड्यूसर प्रेजेंट होगा तो क्या होगा, रिप्रेसर एमआरएनए है उससे रिप्रेसर निकला। अब इंड्यूसर है हमारे पास, तो इंड्यूसर क्या करेगा, रिप्रेसर से बाइंड करेगा और इस रिप्रेसर को इनएक्टिव कर देगा। अभी क्या था, ये रिप्रेसर एक्टिव था जो ऑपरेटर से जाके बाइंड करके ट्रांसक्रिप्शन को रोकता था, लेकिन जब इंड्यूसर प्रेजेंट है तो ये रिप्रेसर को इनएक्टिव कर देगा। जब रिप्रेसर इनएक्टिव हो गया तो ऑपरेटर साइड पर क्या होगा, आरएनए पॉलीमरेज आके बाइंड करेगा प्रमोटर पे और ट्रांसक्रिप्शन जो है वो स्टार्ट होगी। तो ट्रांसक्रिप्शन होगी यहाँ पे, ट्रांसक्रिप्शन से ये तीनों जीन्स जो हैं ये क्या करेंगे, अलग-अलग एंजाइम्स को कोड करेंगे। तो यहाँ पे लैक एमआरएनए है, जी जीन कोड करेगा बीटा गैलेक्टोसाइडेज से, तो क्या होगा, लैक्टोज ब्रेकडाउन होगा। ये परमिएज के लिए, इससे बीटा गैलेक्टोसाइडेज की क्या होगी, परमिएबिलिटी इंक्रीज होगी सेल में। और लास्ट है ट्रांसलेशन होगी, तो ये क्या करेगा, ए जीन जो है ट्रांस एसिटाइलेज को एक्ट करेगा और इस एंजाइम से ट्रांसलेशन प्रोसेस होगा। तो ये था हमारा लैक ऑपेरॉन। ठीक है, आगे और पढ़ लेते हैं थोड़ा सा लैक ऑपेरॉन के बारे में। जो लैक्टोज है वो क्या है, वो सबस्ट्रेट है हमारे एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए। क्या सबस्ट्रेट है यहाँ पे, लैक्टोज। अब क्या होता है, and it regulate switching on and off of the operon. Lactose ही जो है, यानी कि जो इंड्यूसर है यहाँ पे, वो क्या है, लैक्टोज, जो स्विच ऑन और स्विच ऑफ कराता है हमारे लैक ऑपेरॉन को, इसलिए इसको हम इंड्यूसर के नाम से भी जानते हैं। अब जब एब्सेंस होगी, in the absence of a preferred carbon source such as glucose, if lactose is provided in the growth medium of the bacteria, the lactose is transported through this into the cells through the action of permease. Permeability बढ़ाएगा और लैक्टोज को ये क्या करेगा, सेल्स में लेके जाएगा। ठीक है, और अगर लैक्टोज होगा तो क्या होगा, लैक्टोज होगा then induces the operon in the following manner. अगर लैक्टोज प्रेजेंट है तो वो क्या करेगा, यानी कि प्रेजेंस ऑफ इंड्यूसर, तो repressor of the operon is synthesized from the I gene, the repressor protein bind to the operator gene of the operon, prevents RNA polymerase and transcribing the operon. ये तो हो गई जब इंड्यूसर जो है वो एब्सेंट है। अब प्रेजेंस में अभी हमने देखा presence of an inducer, lactose और allolactose, the repressor is inactivated by interaction with the inducer. This allows RNA polymerase access to the promoter and transcription proceeds. ठीक है, तो ये जो था ये था हमारा लैक ऑपेरॉन। अब जो रेगुलेशन है लैक ऑपेरॉन की by repressor, regulation of lac operon by repressor is refer to as negative regulation. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि जब एब्सेंस ऑफ इंड्यूसर है वो क्या है, नेगेटिव रेगुलेशन। जब क्या है, इंड्यूसर आपका एब्सेंट है, ठीक है, एब्सेंट ऑफ इंड्यूसर, तो वो होगा आपका नेगेटिव रेगुलेशन। अब जो लैक ऑपेरॉन है is under control of positive regulation as well as but it is beyond the scope of discussion as this level. यानी कि अभी आपकी क्लास के लिए सिर्फ इतना ही जानना इंपॉर्टेंट है कि जो रेगुलेशन हो रही है रिप्रेसर के थ्रू वो नेगेटिव है और जो लैक ऑपेरॉन की प्रेजेंस इंड्यूसर के प्रेजेंट में होती है वो पॉजिटिव रेगुलेशन है। हायर क्लासेस में जब आप जाएंगे तो आप इसको और डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन अभी आपके ट्वेल्थ बेसिस और नीट के लिए जो है वो इतना ही इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये था लैक ऑपेरॉन। अब हम आगे चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे जो है ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। अब ये ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्या है? ये एक प्रोजेक्ट है जो स्टार्ट हुआ था, जो लॉन्च हुआ था सॉरी इन द ईयर 1990। इस प्रोजेक्ट की हेल्प से हमने क्या किया था, पूरे ह्यूमन जीनोम को सीक्वेंस किया था। क्या किया था? सीक्वेंस किया था। In the preceding sections, you have learned that it is the sequence of bases in DNA that determines the genetic information of a given organ. अभी हमने क्या पढ़ा आगे कि जो सीक्वेंस ऑफ बेसिस हैं डीएनए में वो ही जेनेटिक इंफॉर्मेशन देते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म के बारे में। तो हमें इस सीक्वेंस को स्टडी करना था, इसीलिए ये एक प्रोजेक्ट जो है ये लॉन्च हुआ गया। इसमें पूरे ह्यूमन जीनोम को सीक्वेंस किया गया। Human genome project was called a mega project. ठीक है, ये बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट था जिसमें क्या किया, ह्यूमन जीनोम जो है, जो कितने बेस पेयर्स का है, three into ten raise to power nine base pair, उस पूरे सीक्वेंस, उस पूरे जीनोम को सीक्वेंस किया गया था। और जब इसको सीक्वेंस किया तो क्या हुआ कि इससे एक और Biology की नई जो एरिया है वो डेवलप हुआ, जिसको हमने नाम दिया बायो इन्फॉर्मेटिक्स। अब हम थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ लेते हैं क्या हुआ। ह्यूमन जीनोम जो है वो कितने बेस पेयर्स का है, three into ten raise to power nine base pair, and if the cost of sequencing required is US three dollar per base pair. ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, हम आगे चलते हैं, सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट था। इसकी हेल्प से हमने क्या किया, पूरे डीएनए, पूरे ह्यूमन जीनोम को सीक्वेंस किया, जितने भी बेस पेयर्स हैं उन सबको सीक्वेंस किया, और एक नई जो काम है उससे क्या निकला, the enormous amount of data expected to be generated. इसलिए इनको क्या हुआ, जब ये पूरी ह्यूमन जीनोम को सीक्वेंस किया गया तो बहुत सारा डेटा भी हमें मिला। अब इस डेटा को क्या करना है, हमें स्टोर करना है ताकि हम जब मन चाहे उस डेटा को रिट्रीव कर सकें और उसकी एनालिसिस भी करनी है। तो इस सबसे एक नई साइंस जो है, नई जो हमारी एरिया डेवलप हुआ वो था हमारा न्यू एरिया इन Biology, वो है बायो इन्फॉर्मेटिक्स, जिसमें क्या होता है, use of high speed computational devices for data storage and retrieval and analysis. ठीक है, अब हम आगे चलते हैं, गोल्स की बात करते हैं। ये जो एच जी पी है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, इसका गोल क्या था, क्यों ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, क्या इसके गोल थे, इन्होंने किस चीज़ पे काम किया। तो इनका मेन जो गोल था to identify all the approximately 20,000 to 25,000 genes in human DNA. Human DNA में जितने भी जीन्स हैं उन सबको आइडेंटिफाई करना, determine the sequence of 3 billion chemical base pairs that make up human DNA. Third है store this information in databases, improve tools for data analysis, transfer related technologies to other sectors such as industries, and last जो है address the ethical, legal and social issues that may arise from the project. तो मेजर इनका काम था, इनको सारे जीन्स को आइडेंटिफाई करना था ह्यूमन डीएनए के, इन्होंने जितने भी बेस पेयर्स हैं उनको सीक्वेंस करना था, ये इंफॉर्मेशन को एक डेटाबेस बना के स्टोर भी करना था। अब डेटा एनालिसिस के लिए नए नए टूल्स भी इनको लेके आने थे, और ये जितनी भी टेक्नोलॉजी जनरेट हुई थी इनको अलग अलग सेक्टर्स में लेके जाना भी इनका एक गोल था, और जितने भी इश्यूज होते हैं एथिकल, लीगल, सोशल, उनको भी ओवरकम करना था। इसलिए इन्होंने ये जो हमारा प्रोजेक्ट था ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, इसको लॉन्च किया। ठीक है, तो ये स्टार्ट कैसे हुआ था? Human genome project was a 13 year project coordinated by US Department of Energy and National Institute of Health. During the earlier years of HGP, the Wellcome Trust UK became a major partner. ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, लेकिन इससे क्वेश्चन बनता है कि किसने स्टार्ट किया तो कौन से ईयर में हुआ था। ठीक है, तो ये भी पढ़ लेते हैं। Additional contribution came from Japan, France, Germany, China and others. The project was completed in the year 2003. Start हुआ था 1990 में और ख़त्म कब हुआ, कंप्लीट कब हुआ, 2003 में। तो 13 इयर्स लॉन्ग प्रोजेक्ट था ये। Knowledge about the effects of DNA variations among individuals can lead to revolutionary new ways to diagnose. अब इसमें और भी जो भी चेंजेस हैं उससे हम नई नई एडवांसमेंट, नई नई टेक्नोलॉजीज़ को भी जनरेट कर सकते हैं। तो जो डीएनए वेरिएशंस हैं अलग अलग इंडिविजुअल्स में, इससे क्या हो सकता है, नए तरीके निकल सकते हैं डायग्नोस करने के, ट्रीट करने के या प्रिवेंट करने के किसी भी डिसऑर्डर को, क्योंकि हमें पूरे जीनोम का जो सीक्वेंस है वो पता चल गया तो हम जो डिसीजेज हैं उनको भी कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, beside providing clues to understanding human biology, learning non human organism DNA sequence can lead to understanding of their natural capabilities. सिर्फ ह्यूमंस ही नहीं, जो नॉन ह्यूमन ऑर्गेनिज्म है उन पे भी बहुत अच्छे से इस पे काम हुआ। कौन कौन से, such as bacteria, yeast, C elegans.
ड्रोसोफिला प्लांट्स के लिए भी, और इन सबको भी बाद में सीक्वेंस किया गया। ठीक है, तो अब इसमें कौन-कौन से मेथड्स लगे थे, मेथडोलॉजीज क्या थी? तो मेथडोलॉजीज जो थी वो दो मेथडोलॉजीज थी। सबसे पहली थी एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स जिसको बोलते हैं ई एस टी, और दूसरी थी आपकी सीक्वेंस एनोटेशन। तो क्या हुआ था, दो मेजर अप्रोचेस थी। पहली थी जिसमें आइडेंटिफाई करना था सारे जीन्स जो कि एक्सप्रेस करते हैं एक आरएनए की तरह, ट्रांसक्रिप्शन होता है जिनका, तो उनको कह दिया एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स, ये एक मेथडोलॉजी थी। और दूसरी थी the blind approach of simply sequencing the whole set of genome, पूरे जीनोम को सीक्वेंस करना, और इसको हमने बोल दिया जिसमें क्या है आपके कोडिंग नॉन कोडिंग सीक्वेंस सब कुछ सीक्वेंस हुई, और इसको बोल दिया सीक्वेंस एनोटेशन। ठीक है, ये दो टेक दो मेथडोलॉजीज थी जो यूज हुई। अब for sequencing the total DNA from a cell, the for sequencing the total DNA from a cell is isolated. पूर सबको सीक्वेंस करने के लिए जो पूरा डीएनए है सेल का उसको आइसोलेट किया, उसको कन्वर्ट किया छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में, अलग अलग रैंडम फ्रेगमेंट्स में ऑफ रिलेटिवली स्मॉलर साइजेस, छोटे छोटे साइजेस के, और फिर उनको क्लोन किया एक सूटेबल होस्ट में रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी की हेल्प से यूजिंग स्पेशलाइज्ड वेक्टर्स। अब ये जो क्लोनिंग है ये रिजल्ट क्या, क्लोनिंग जब हमने क्लोन किया तो एम्पलीफिकेशन किया गया हर डीएनए के फ्रेगमेंट का, और उससे हमने क्या किया, फिर उस जो डीएनए फ्रेगमेंट मिला उसको सीक्वेंस किया। अब जो बैक्टीरिया जो वेक्टर्स हमने यूज़ किए थे, जो होस्ट जिसमें हमने इनको क्या किया था, क्लोन कराया था, the commonly used host were bacterias and yeast. तो जो वेक्टर्स थे जिसमें क्या हुआ, बैक्टीरिया यूज़ हुआ, उनको बोल दिया गया बैक बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम, और जिसमें ईस्ट यूज़ हुआ था उनको बोल दिया यैक, ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स। अब ये जो फ्रेगमेंट्स हैं इनको सीक्वेंस किया गया यूजिंग ऑटोमेटेड डीएनए सीक्वेंसर्स, जो किस पे काम करते हैं, एक आगे हायर क्लासेस में आप ये सीक्वेंसिंग अगर आप बायोइन्फॉर्मेटिक्स लेंगे तब आपको पता चलेगा। तो एक टाइप की सीक्वेंसिंग होती है जो डेवलप की थी एक साइंटिस्ट फ्रेडरिक सेंगर, उनको बोलते हैं सेंगर सीक्वेंसिंग। उस बेसिस पर क्या हुआ, इस डीएनए को जो डीएनए फ्रेगमेंट्स हैं इनको सीक्वेंस किया गया। ठीक है, तो developing method for determination of amino acid sequences in protein. These sequences were arranged based on some overlapping regions and overlapping regions present in them. यानी कि जो सीक्वेंसेस हैं उन पे जो भी ओवरलैपिंग रीजन है उनके बेसिस पर इनको अरेंज किया और फिर इनको सीक्वेंस किया। This required generation of overlapping fragments for sequencing. Alignment of these sequences was humanly not possible. अब इतने बड़ा जीनोम है उसकी पूरी चीज़ों को सीक्वेंस करना ह्यूमन बेसिस के लिए तो पॉसिबल नहीं है, इसीलिए सीक्वेंसर्स की हेल्प से इनको सीक्वेंस किया गया और the sequence of chromosome one was completed only in May 2006। एक ही क्रोमोसोम की जो सीक्वेंस है उसे कंप्लीट किया गया कब? 2006 में। This was the last of 24 human chromosomes, 22 autosomes and X and Y to be sequence. ठीक है, ये सबसे बड़ा चैलेंज था। अब आगे चलते हैं। अनदर चैलेंज क्या था जो बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंजिंग टास्क था, was assigning the genetic and physical maps on the genome. अब जीनोम तो हमने सीक्वेंस कर लिया, उस पर जेनेटिक और फिजिकल मैप कैसे हम असाइन करें, ये भी एक बहुत बड़ा टास्क था। तो ये कैसे किया गया? This was generated using information of polymorphism of restriction endonuclease recognition site. जो हमारे एंडोन्यूक्लियस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की रिकॉग्निशन साइट है, उनके पॉलीमॉर्फिज्म की हेल्प से ये किया गया और कुछ रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंसेस की हेल्प से भी ये किया गया। और उन डीएनए सीक्वेंसेस को क्या कहते हैं, जो रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंसेस होती हैं उनको हम कहते हैं माइक्रो सैटेलाइट्स। ठीक है, तो इस ये जो था ये पूरा आपका ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट था। इसमें ये गोल्स थे, ये ये फीचर्स थे, ये इनके टास्क थे। अब हम बात करेंगे salient features of human genome. अब जब ह्यूमन जीनोम कंप्लीट हो गया तो उसके फीचर्स क्या-क्या थे, तो जो ह्यूमन उससे हमें पता चला, जो ऑब्जर्वेशंस थी वो ये थी कि जो ह्यूमन जीनोम है उसके अंदर होते हैं 3164.7 मिलियन न्यूक्लियोटाइड बेसिस। जो एवरेज जीन है वो कंसिस्ट करता है 3000 बेसिस को। साइजेस जो हैं वो वेरी करते हैं, vary greatly with the largest known human gene being dystrophin at 2.4 billion bases. जो सबसे बड़ा ह्यूमन जीन है वो कौन सा है? डिस्ट्रोफिन। ये हमारा मस्कुलर जीन है, ठीक है, मसल्स में पाया जाता है। Then total number of genes is estimated at 30,000, much lower than the previous estimate. पहले हमें लगता था कि 80,000 से एक लाख चालीस जीन्स हैं, लेकिन जो टोटल नंबर ऑफ जीन्स हैं वो कितने हैं? 30,000 है। ठीक है, almost all nucleotide bases are exactly same in all people. 99.9% Nucleotide जो है वो सेम होते हैं सब में, बस 0.1% जो है चेंज है, इसकी वजह से हर इंडिविजुअल अलग टाइप का दिखता है। The functions are unknown for over 50% of discovered gene. 30,000 genes हमने क्या किए, डिस्कवर किए, लेकिन उनमें से 50% जीन ऐसे हैं जिनके फंक्शंस पता ही नहीं है। Less than 2% of the genome codes for protein. 2% से भी कम जो जीनोम है वो कोड करता है किसको, प्रोटीन को। रिपीटेड सीक्वेंस जो है वो बहुत ज़्यादा है ह्यूमन जीनोम के अंदर। Repetitive sequence are stretches of DNA that are repeated many times, 100 to 1000 times. कुछ सीक्वेंसेस ऐसी हैं जो 100 से 1000 बार क्या हो रही हैं, रिपीट ही हो रही हैं।
They are thought to have no direct coding function but they shed light on chromosome structure, dynamics and evolution. उनका कोडिंग में कोई इंपॉर्टेंट फंक्शन नहीं है, लेकिन वो क्या करती हैं, क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर में यूजफुल है, एवोल्यूशन के लिए हेल्पफुल है, बस यही उनका काम है। ठीक है, क्रोमोसोम वन जो है उसमें सबसे ज़्यादा जीन है, दैट इज़ टू नाइन सिक्स एट, और सबसे कम है मेल्स के अंदर वाई क्रोमोसोम में, वो है सिर्फ टू थर्टी वन। ठीक है, साइंटिस्ट ने आइडेंटिफाई किया क्या, वन पॉइंट फोर मिलियन लोकेशंस जहाँ पे सिर्फ सिंगल बेस डीएनए डिफरेंस है, यानी कि एक बेस पेयर चेंज है, उसकी वजह से क्या हो रहा है, म्यूटेशंस हैं, मतलब कि जो इंडिविजुअल हैं वो बस एक सिंगल बेस पेयर की वजह से अलग-अलग दिखते हैं, और इसको हम कहते हैं सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म, एस एन पीज। इनको स्निप्स कह के भी बोला जाता है। Occur in human. This information promises to revolutionize the processes of finding chromosomal locations for disease associated sequence and tracing human history. यानी कि इस एस एन पीज की हेल्प से, स्निप्स की हेल्प से हम जितने भी जो सिंगल म्यूटेशन वाले डिसऑर्डर्स हैं उनको हम ट्रेस कर सकते हैं और उनका क्या कर सकते हैं, उनका हम ट्रीटमेंट ढूंढ सकते हैं। तो ये था salient features of human genome. अब आगे चलते हैं, एप्लीकेशन और फ्यूचर चैलेंजेस क्या थे। अब जो मेजर एप्लीकेशंस हैं वो देख लेते हैं। ये जो टास्क था इसमें सबसे बड़ा चैलेंज क्या था, will require the expertise and creativity of tens of thousands of scientist. बहुत साइंटिस्ट इसमें चाहिए from varied from varied disciplines in both public and private sectors. One of the greatest impact having the H G sequence may well be enabling a radically new approach to biological science. अब हमें ह्यूमन जीनोम सीक्वेंस तो पता चल गई, उससे नई जो रिसर्च है उसमें बहुत चेंजेस आ सकते हैं। पहले क्या होता था, रिसर्चर क्या करते थे, एक या कुछ जीन्स को ही पढ़ते थे और एक टाइम पर सिर्फ कुछ जीन्स के बारे में ही पढ़ते थे, उससे ही अपनी नई रिसर्च मेथडोलॉजी बनाते थे। लेकिन जब हमें पूरा ह्यूमन जीनोम सीक्वेंस कर लिया तो नई जो टेक्नोलॉजीज हैं वो भी जनरेट हो सकेंगी। With whole genome sequences and new high throughput technologies we can approach question systematically on much broader scale. हम और ज़्यादा डीप रिसर्च कर पाएंगे। They can study all the genes in a genome, for example all transcripts in a particular tissue, organ और ट्यूमर। सारी चीज़ें हम एक ही टाइम पर कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स दिए गए हैं यहाँ पे, how ten of thousands of genes and proteins work together in interconnected networks to Orchestrate the chemistry of life. यानी कि इस पूरी जीनोम सीक्वेंसेस से ये जो चैलेंज था हमारा, ये हम ओवरकम कर पाए। ठीक है, तो ये था सेकंड टॉपिक आपका ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। अब जो लास्ट है यहाँ पे वो है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। अब ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एप्लीकेशन वाइज, इससे क्वेश्चंस आते हैं, तो ये जो टेक्नोलॉजी है इसको अच्छे से समझना है। तो ये जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है ये क्या है, ये हमारी एक टेक्निक है जिसमें क्या होता है, जिसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं अलग-अलग डीएनए सीक्वेंस के जो कुछ रीजन्स हैं उनको हम आइडेंटिफाई करते हैं और फिर कंपेयर करते हैं। यानी कि जो जेनेटिक डिफरेंस है दो इंडिविजुअल्स के बीच में, उसको हम इस टेक्निक की हेल्प से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है इसमें क्या होता है, DNA fingerprinting involves identifying the differences in some specific regions in DNA sequence called repetitive DNA. इसमें हम क्या करते हैं, कुछ डिफरेंसेस को आइडेंटिफाई करते हैं जो एक पर्टिकुलर रीजन में पाए जाते हैं डीएनए सीक्वेंस के, और उसको हम कहते हैं repetitive DNA, because in these sequences a small stretch of DNA is repeated many times. एक ही स्ट्रेच डीएनए का वो बार बार क्या होता है, रिपीट होता रहता है। अब इसको क्या किया जाता है, ये जो रिपीटेटिव डीएनए है इसको सेपरेट करते हैं बल्क जीनोम डीएनए से as different peaks during density gradient centrifugation. Centrifuge centrifuge करके जो क्या होता है, इस डीएनए को सेपरेट करते हैं, रिपीटेटिव डीएनए को नॉर्मल जीनोमिक डीएनए से डिफरेंट अलग करते हैं। जो बल्क डीएनए है वो क्या करेगा, वो बहुत बड़ी मेजर पीक बनाएगा और दूसरी जो है वो छोटी-छोटी पीक्स बनाएंगे, और इनको कहते हैं हम सैटेलाइट डीएनए। जो छोटी पीक्स बनाते हैं वो है सैटेलाइट डीएनए, और जो बल्क डीएनए है वो क्या करेगा, बहुत ऊंची पीक बनाएगा। Depending on the base composition A is to T rich या G is to C rich, A adenine thymine ratio के हिसाब से या फिर ग्वानिन साइटोसिन रेशियो के हिसाब से ये क्या बनाते हैं, अपनी पीक्स बनाते हैं। और लेंथ ऑफ सेगमेंट, जो सेगमेंट है उसके लेंथ पे और number of repetitive units. The satellite DNA classified into many categories. अब ये जो सैटेलाइट डीएनए है ये भी अलग-अलग कैटेगरीज में डिफ्रेंशिएट है base depending on these three functions. तो पहला जो है वो होते हैं आपके माइक्रो सैटेलाइट्स, दूसरे हैं मिनी सैटेलाइट्स। अब ये जो सीक्वेंस है ये क्या करती हैं, ये किसी भी प्रोटीन के लिए कोड नहीं करती, लेकिन ये क्या करती हैं, ये हमारे ह्यूमन जीनोम में बहुत ज़्यादा पोर्शन में पाई जाती हैं। तो ये जो सीक्वेंस है ये क्या दिखाती है, high degree of polymorphism and form the basis of DNA fingerprinting. इसमें सिर्फ क्या है, पॉलीमॉर्फिज्म है, ये किसी भी प्रोटीन के लिए कोड नहीं करती, हर इंडिविजुअल में अलग-अलग होती हैं, इसीलिए इसको हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए यूज़ करते हैं। अब क्या होता है, इस टेक्निक में जो डीएनए है हम वो कहाँ से ले सकते हैं, हर टिश्यू से ले सकते हैं, जैसे कि blood, hair follicle, skin, bone, saliva, sperm etcetera, कहीं से भी डीएनए लेंगे एक इंडिविजुअल से। And show from an individual show the same degree of polymorphism, they become very useful identification tool in forensic application. Forensic science के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टूल बन जाता है, यानी कि जिसमें बहुत ज़्यादा पॉलीमॉर्फिज्म दिखेगा उस बेसिस पर हम क्या कर सकते हैं, अपने इसको सीक्वेंस कर सकते हैं और आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Further as the polymorphism are inheritable from parents to children, क्योंकि ये जो पॉलीमॉर्फिज्म है ये इनहेरिट होते हैं, यानी कि पेरेंट्स से चिल्ड्रन में आते हैं, तो फिंगरप्रिंटिंग जो है, जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है, ये पेरेंटे पेटर्निटी टेस्टिंग का भी एक इंपॉर्टेंट टूल बन सकता है। यानी कि हम किसी के भी अगर ऐसा कोई डिस्प्यूट होता है जिसमें आपको अपने ये बताना है कि बायोलॉजिकल फादर कौन है या मदर कौन है, तब भी हम इसको पता लगाने के लिए इस टेक्निक को यूज़ करते हैं, क्योंकि इससे हम ये पॉलीमॉर्फिज्म की हेल्प से चेक कर सकते हैं। As polymorphism in DNA sequence is the basis of genetic mapping of human genome. अब क्या होता है, ये जो पॉलीमॉर्फिज्म है डीएनए सीक्वेंसिंग में, ये इसका मेजर फंक्शन क्या है, ये जेनेटिक मैपिंग कराता है ह्यूमन जीनोम में, और उसी के साथ साथ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में भी ये यूज़ किया जाता है। अगर मैं बात करूं अब ये पॉलीमॉर्फिज्म, पॉलीमॉर्फिज्म हम करे तो जा रहे हैं, ये पॉलीमॉर्फिज्म होता क्या है, तो ये जो पॉलीमॉर्फिज्म है यानी कि जेनेटिक लेवल पे जरा सी चेंज, कुछ भी वेरिएशन जो है जेनेटिक लेवल पे वो होगा और उससे क्या होगी, म्यूटेशन होगी। तो अभी हमने बात की थी कि जरा सी म्यूटेशन की वजह से जो इंडिविजुअल्स हैं वो सारे अलग-अलग दिखते हैं, तो वो इसी पॉलीमॉर्फिज्म की बात हुई थी कि जेनेटिक लेवल पे एक छोटा सा चेंज है हर ऑर्गेनिज्म के अंदर और वो एक अलग इंडिविजुअल है। 99.9% सब कुछ सेम है, लेकिन 0.1% जो चेंज है उसकी वजह से हम सब अलग-अलग दिखते हैं। तो इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, इसको हम कहते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। अब जो नई म्यूटेशन आती हैं वो अराइज होती हैं in individual either in somatic cells और इन दी जर्म सेल्स, या तो वो सोमैटिक सेल्स में होंगी या फिर जर्म सेल्स यानी कि जो हमारे सेक्सुअल सेल्स हैं उनमें, ठीक है। अब इससे हम क्या कर सकते हैं, ये जो डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म है अगर ये एक से ज़्यादा वेरिएंट पे होगा, DNA polymorphism if more than one variant at a locus in human population with a frequency greater than 0.01, यानी कि अगर सिंपल टर्म्स में भी लिखा है यहाँ पे तो वो भी देख लेते हैं। If an inheritable mutation is observed in a population at high frequency it is referred to as DNA polymorphism. यानी कि अगर एक वेरिएंट से ज़्यादा जो पॉलीमॉर्फिज्म है वो पॉपुलेशन में दिखता है, उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो 0.01 से ज़्यादा है और वो इनहेरिटेड म्यूटेशन है, यानी कि पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में आई है, तो इसको हम कह देते हैं डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। यानी कि ये जो पूरी पॉपुलेशन है इसके डीएनए में ही कुछ म्यूटेशन है जिसकी वजह से ये सारे ऑफस्प्रिंग्स में आ रही है, तो ये इनहेरिटेबल म्यूटेशन जो है इसको हम कहते हैं DNA polymorphism. The probability of such variation to be observed in non-coding DNA sequences would be higher as mutation in these sequence may not have immediate effect or impact on individual reproductive ability. तो ये जो म्यूटेशंस हैं ये किस में देखी जाती हैं, जो नॉन कोडिंग डीएनए सीक्वेंस है उनमें ज़्यादा देखी जाती हैं, क्योंकि इसका जो इफेक्ट है वो रिप्रोडक्टिव एबिलिटी पे नहीं होता, तो इसीलिए ये जल्दी से क्या हो जाती हैं, इनहेरिट हो जाती हैं। These mutation keep on accumulate, accumulating generation after generation. ये म्यूटेशन क्या होती है, जनरेशन से जनरेशन पास ऑन होती जाती हैं और बढ़ती जाती हैं and form one of the basis of variability and polymorphism. ठीक है, अलग-अलग टाइप के पॉलीमॉर्फिज्म होते हैं, ranges from single nucleotide change to very large scale. एक न्यूक्लियोटाइड चेंज होगा या फिर और भी ज़्यादा स्केल पे, तो इस टाइप के पॉलीमॉर्फिज्म जो है वो देखे जाते हैं। और जैसे जैसे पॉलीमॉर्फिज्म होगा जनरेशन टू जनरेशन, इवोल्यूशन और स्पेशिएशन जो है वो भी होगा। तो ये जो पॉलीमॉर्फिज्म है ये इवोल्यूशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं दोबारा से डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की। ये टेक्निक जो है वो डेवलप हुई थी, initially developed by Alec Jeffreys. ठीक है, इन्होंने इस टेक्निक को डेवलप किया था। He used a satellite DNA, उन्होंने एक सैटेलाइट डीएनए को यूज़ किया था as probe that shows very high degree of polymorphism, यानी कि उनमें पॉलीमॉर्फिज्म जो है वो बहुत ज़्यादा था, इसलिए उनको कह दिया variable number of tandem repeats. क्या बोलते हैं, variable number of tandem repeats, यानी कि वी एन टी आर्स। इस टेक्निक को यूज़ किया गया। This technique as used earlier involve southern blot hybridization.
Using radio label V N T R as probes. अब इनमें क्या होता था, अब हम इसका प्रोटोकॉल देख रहे हैं, प्रोसीजर क्या होता है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग होती कैसे। सबसे पहले डीएनए को आइसोलेट किया जाता है, डीएनए को डाइजेस्ट किया जाता है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से, डीएनए फ्रेगमेंट सेपरेट करते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस की हेल्प से। फिर क्या होता है, इसको ट्रांसफ़र करते हैं एक हम transfer of separated DNA fragments to synthetic membrane such as nitrocellulose और नायलॉन। हम अब क्या करते हैं, इस सेपरेटेड डीएनए फ्रेगमेंट्स को ट्रांसफ़र करते हैं एक शीट पर, मेम्ब्रेन पर। फिर क्या होता है, हाइब्रिडाइजेशन होता है, किससे, ये जो वी एन टी आर प्रॉब्स हैं उनसे लेबल करके इसकी हाइब्रिडाइजेशन कराई जाती है। फिर इसको हम डिटेक्ट करते हैं, detection of hybridised DNA fragment by auto radiography. Schematic जो डायग्राम है वो नीचे दिया गया है। तो इस टाइप से जो है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की जाती है, ठीक है। तो ये इम्पॉर्टेंट था इसका प्रोसीजर। अब ये जो है यहाँ पे देखेंगे हम, ये जो डायग्राम है ये रिप्रेजेंट कर रहा है क्या होगा, पहले डीएनए को आइसोलेट करेंगे, आइसोलेट करने के बाद उसको डाइजेस्ट कराएंगे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से। फिर क्या होगा, उन डीएनए फ्रेगमेंट्स को हम सेपरेट कर लेंगे। जब सेपरेट किया तो उसको एक नायलॉन शीट पर, मेम्ब्रेन पर ट्रांसफ़र करेंगे, वहाँ हाइब्रिडाइजेशन कराएंगे उसकी किसके साथ, वी एन टी आर प्रोब से। और उसके बाद हम क्या करेंगे, उनको आइडेंटिफाई करेंगे, उनको आइसोलेट कर लेंगे बाद में, ठीक है। तो यही था आपका डिटेक्शन होगी, किसके बाद डिटेक्शन कराएंगे उनको ऑटो रेडियोग्राफी से, ठीक है। तो ये जो वी एन टी आर्स हैं ये बिलोंग करते हैं हमारी एक क्लास को, जो कि सैटेलाइट डीएनए की एक क्लास है, उनको बिलोंग करते हैं, जिसको हम रेफर करते हैं मिनी सैटेलाइट की तरह। A small DNA sequence is arranged tandemly in many number, many copy numbers. The copy numbers varies from chromosome to chromosome in an individual. हर इंडिविजुअल में ये जो कॉपी नंबर है ये वेरी करता है, ठीक है। The numbers of repeat show very high degree of polymorphism. ये जो वी एन टी आर्स है इसमें बहुत ज़्यादा पॉलीमॉर्फिज्म दिखती है, इसीलिए इनको हम यूज़ करते हैं। तो ये था हमारा D N A fingerprinting. I hope आपको ये सब समझ आए होंगे। ये सारे टॉपिक्स आपके नीट पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट हैं। तो ऐसे ही हमारे चैनल के साथ बने रहिए। ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ते रहिए। Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।